एल्विश यादव की बहन कोमल यादव का आया एल्विश यादव की एर्रेस्ट होने पर स्टेट्मेंट कहा भाई को आप सब की दुआ की जरूरत है वेल क्या है पूरी खबराई जानते हैं इस रपोर्ट में एल्विश यादव जो की सोशल मीडिया इंफुएंसर है, यूट्यूबर है और बिग बॉस OTT सीजन टू के बिनर भी रह चुके हैं ऐसे में एल्विश यादव की फैन फॉल्विंग काफी तकडी है और एल्विश यादव सुर्खियों में अकसर बने रहते हैं और अब एल्विश यादव काफी बुरे दौर से गुसर रहे हैं एल्विश यादव को 14 दिनों की नयाये के हिरासत में ले लिया गया है दरसल एल्विश यादव पर सापो के जहर का रेव पार्टी में इस्तमाल करवाने पर आरोप लगाया गया है सापों के जहर की तसकरी करने का आरोप लगाया गया है और इस तरीके से कई सारे संगीन आरोप एलविश यादव पर लगाये गये हैं और इस वजह से उन्हें 14 दिनों की नियाये के हिरासत में रखा गया है ताके पुलिस अची तरीकी से इसके पूरे मामले की जाच परताल कर सकें जहां एक तरफ एलविश के फैंस इस न्यूस से खासा नाराज है पुलिस के एलविश को इस तरीके से अरेस्ट करने पर अपना नाराजगी अपनी गुस्से को जाहर कर रहे हैं तो वहीं कई यूट्यूबर्स और सोचल मीरिया इंफ्लूएंसर्स सेलिब्रिटीज भी एलविश के सपोर्ट में आके हैं और खुल कर एलविश को सपोर्ट कर रहे हैं अब हाली भी एलविश के मातपिता को नैशनल टीवी पर रोते बिलगते देखा गया जिसे देख एलविश यादव के फैंस का दिल बुरी तरीके से तूट कया है और अब एलविश यादव की बेहन का भी पूरे मुद्दिप पर रियाक्शन आया है एलविश यादव की बेहन कोमल यादव जो की थाइलान्ट में रहती हैं अपने हस्पेंड के साथ उन्होंने अपने भाई के लिए को पोस्ट शियर किया है और लिखा है वहीं एक और पोस्ट कोमल ने शियर किया और लिखा कि I just pray tomorrow when I enter my house I see you there भाई तो इस तरीके से कोमल ने अपने भाई के लिए भी को पोस्ट शियर करते हुए कहा कि जब मैं कल घर आऊ तो मैं बस यही प्रे करती हूँ कि मैं तुम्हें वहाँ देखूँ और तुम प्यारे नोग शोक से मेरा वहाँ स्वागत करो एलविश यादव और कोमल यादव जो है वो एक दूसरे के साथ काफी अच्छा बॉंड शियर करते हैं एक दूसरे के साथ नोग जोक करते भी नजर आते हैं और एलविश यादव को कई बार अपनी बेहन से रिलेटेड बात करते हुए व्लॉग में देखा गया है और एलविश यादव का परिवार इन दिनों बुरे दौर से गुजर रहा है एक तरफ एलविश यादव जहां सक्सेस की उचायों को छूरे थे आये दिन नए नए प्रोजेक्ट कर रहे थे म्यूसिक वीडियोस करते नजर आ रहे थे वहीं अब इतनी बड़े आरोप एलविश यादव पर लगाए जा चुके है जिसे लेकर एलविश यादव का परिवार भुरी तरीके से तूट गया है क्या कहना है आपका इस रिपोर्ट पर हमें कॉमेंट्स की जरीए सरूर बताएं